महिला के उत्थान के लिए बिहार के मुख्यमंत्री निटीश कुमार्ड ने एक सराहनीय निर्नलिया है इसके तहट अब प्रदेश के सभी सरकारी विभागों को महिला लीड करेंगी दरसल बिहार सरकार अपने इस कारेकाल में साथ निश्चे भाग दो को लेकर आ रही है जिसके चलते सशक्त महिला शक्षम महिला योजना को धरातल पर लाने की तयारी की जा रही है उनके इस फैसले से राजी के अलग-अलग कार्यालों में सभी पदों पर महिला की हिस्सेदारी बढ़ेगी नितीश कुमार ने इस फैसले को महिला शशक्ति करन की दिशा में बड़ा कदम बताया है लेकिन इस योजना का राजी की कितनी प्रतीशत महिलाएं लाब उठा पाएंगी यह तो वक्त बताएगा गौर तलब है कि इससे पहले नितीश कुमार ने नौकरी में महिलाओं को पहले से 35 प्रतीशत आरक्षन दिया हुआ है इसके बावजूद भी बिहार सरकार के अधीन रत कार्यालों में भी प्रधान के रूप में महिला पदादेकारी की संख्या काफी कम है जिससे आरक्षन के प्रवीधानों का मौलिक उद्देश पूरा नहीं हो पा रहा है इसका एक मात्र कारण प्रदेश में पूरुषों की तुलना में महिलाओं का साक्षर्ता दर कम होना है भारत की राष्ट्रिय संख्याईक कार्याले की ताजा रिपोर्ट के मुताबर बिहार कम सारक्षकता दरवाले राजों में तीसरा स्थान पर है साथ निश्चे दो उसके संदर में भी क्या योजनाएं होंगी लगभक योजनाओं की भी पूरी तयारी की जा चुकी है और हम लोग नए इस जो आपका बजट है इसमें उसका भी कुछ प्रापधान होगा और काम भी हम लोग समझ लिजे कि 2021 से सुरू कर देंगे हम लोग पूरे तोर पर सब जगह जो कुछ भी संभव होगा और सब के लिए योजनाएं तक बन रही है हर जगह का पूरा का पूरा सर्वेक्षन करके कहां क्या होगा और एक एक चीज के लिए काम हम लोगों ने करवाना प्रार्म किया और पहले का जो काम चल रहा है पहले का जो साथ निश्चे का जो काम जो कुछ बचा हुआ जैसे हर घर पानी पहुँचाने वाला नल का जल तो कुछ जगह जो बचा वो पूरा होगा एक एक काम पूरा हो जाएगा और बाकी जो काम पहले से चल रहा है विकास का वो ही काम होगा जो पहले से आप जानते ह हैं कि जिस पर काम प्रारंब किया गया वो सब भी पूरा हो जाएगा और इसके अलावे जल जीवन हर्याली अवियान के अंतरगत जो हम लोगों ने योजनाएं बनाई है उन सब योजनाओं पर भी अमल चल रहा है उन सब चीज़ों को भी दिखे लिए 77.9 फीशदी सामागर सारक्षतादर से बिहार राश्ट्री औसद में 77.7 फीशदी पर है महिलाओं की सिक्षा के प्रती जागरुकता बहुत कम है ऐसे में इन्हें इसका कामियाजा भुगतना पड़ता है जैसे नौकरी में आरक्षन होने के बावजूद वह चाहकर भी इसका लाव नहीं उठा पाते दरसल महिलाओं को लेकर समाज एवं परिवार वालों की दाकी यासुनी सोच को लेकर वे सिक्षा पाने के लिए अपने अधिकार से वन्चित रह जाती है और जीवन भर अपने पिता और उसके बाद भी अपने पती पर आश्रित होने पर मजबूर हो जाती है न्यूस डेस्क नेशन न्यूस पतना